दूसरा टैस्ट मैच भें इंडिया ने जीट लिए कानपूर में टैस्ट मैच था टी टैन बना लिया है लिए टीम ने क्योंक्य जीथनना ब्ड़ा जूब ठाना बड़ा जून हिब कानपूर के अंदर जहां पे सभी यह कह रहे थे कि यह मैं जो है ड्रा हो जाएगा और इंडिया को बहुत बड़ा नुकसान होगा टेस्ट चेंपेशिप के टेबल पे उपर जो है पॉइंट जो है डिवाइड हो जाएंगे लेकिन नहीं ऐसा होने दिया रोई शेर्मा एंड क्या कमाल की यह विक्ट्री है आई सीटी को हाइली एक्षन लेना चाहिए इस परफॉर्मेंस की इंडियन टीम पर बाई यह परफॉर्मेंस यार या गलत मजाक यह बंगलादेश की बन गई थी इजड़त हमें हरा के पाकिस्तान को जब बंगलादेश ने हराय उसकी वो कह रहा था कि हमने इंडिया को भी वाइट फॉर्श करना है वियर और आइज ऑन वर्ल्टेस चैंपेंशेप वियर गना बीट इंडिया वाइट वॉर्श ने बेटा तुम्हारे बाप से ना हो पाया तो तुमसे क्या घंटा हो पाएगा है देखो हम बंगलादेश और जो स्रीज वह इसके बारे में बात करने लगे हैं और जितने मेरे पाकिसानी लोग कहा रहे हैं यह बंगलादेश की टीम है वह बहुत इंडिया को टाइम देगी है पाकिस्तान विल भी हूज हुज हूज हैपी खतम वह खाली लोगों के अंदर ही शेहर हैं अपने मुलक के अदर वह चुई बिली है इंडिया के अंदर भी वह चुई बिली का है इसाब इनिराट साड़ा डंडा डाल दिया इतना डाला इंडिया इतना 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 इंडिया को इंडिया ने बता दिया कि ब मैं और रिराद को डिस्रिस्क्ट कर रहा हूं रोहित गुरुणात शका इंडियर लिए डीम के कैब्टन्हे में देफिर्ट है ना कुछ उसकी कप्तानी में मतलब नज़र आता है दिखह तैं में मैंने स्ट onजी की कप्तानी देखिए FE मैंने विराट कोली की कप्तानी देखी भी है मैं रोहिद शर्मा की कप्तानी देख रहा हूं मुझे ना रोहिद शर्मा की कप्तानी में ना धोनी की कामनेस और विराट कोली की जो इनरजी है उन दोनों का एक ब्लैंड नजर आता है और वो मुझे ना जो आप एक जबजब से बॉलर ने आपके लिए है या उसने कुछ बड़ा स्कोर किया है विद दा बैट तो वो जो आपकी सेलिवरेशन होती है ना वो काफी कुछ कहा जाती है अब आप मस धोनी का याद करें कूल कामनेस ठीक है आये अराम से गलब आगे कर दिया बॉलर ने आत मारा जी माई भी ठी कर दन हो गया ओके फाइन वो एक रिस्पेक्ट लेवल भी है एक जिसे कहते हैं गुरू और चेले का रिलेशनजिप आप समझ रहे हैं ना हलो दोस्तों नमस्कार मैं हाजी दूँ आपके साथ एक और नहीं देक्शन वीडियो में गया है जब से भारत ने बांगलादेश का क्लीन स्वीप किया है भाई पाकिस्तानी मीडिया का रोदो के बुरा हाल है और पाकिस्तानी मीडिया लगाता बांगलादेश को ब्लेम कर दा है कि जैसा क्रिकेट उसने पाकिस्तान में खेला था वैसा वो भारत में जाके नहीं खेल सका लेकिन भाई कौन आब इन पोर्कि उन्होंने अपना पूरा जोर लगाया था लेकिन यही अंतरा पाकिस्तान और भारत की करकेट में इसलिए बांगलादेश वहां पर पाकिस्तान का clean sweep कर गया और यहां पर अपना clean sweep करवा गया लेकिन बाई पाकिस्तानी मीडिया को यह बात पच्छ नहीं दाया तो मैं कुछ पाकिस्तानी मीडिया के वीडियो लिखे आया हूँ, पहले वीडियो देखते हैं, फिर बात करेंगे अटर नहीं करता कि हमने कितने रन बना रहे हैं उनके खिलाव, उन्होंने 230 की हैं, हमने 230 को नहीं सोचना है, हमारे पास 35 ओवर हैं, पुरी टीम ने 35 ओवर खेल लिया है, यह सोच थी, और चाहे इस खेल में 100 पे ही सब आउट हो जाएं, नो प्राबलम, उसके बीचे में 200 मंत रहे हैं, जिसके लिए कि मैच का रिजल्ट मिले और हमारे हक्मे मिले, वो अगर अचीव होजे तो उससे बड़ी बात क्या हो सकती है, और वो हुई और इसलिए दुनिया भर के लोग रहोई शर्मा और उसकी टीम की तारीफ कर रहे हैं, यह पीछे है, और फिर एश्वन न अगर अपने एक्शन के साथ भी करके दिखाने आपने, तो वो रहोई शर्मा ने कर दिखाया, अगें जिसे बोलते हैं कि लिए फ्रंट, वो वाली बात होती है, रहोई शर्मा अगर अपनी टीम को बो रहे हैं, कि किसी ने, अब मुझे यह टीम इंडिया की वो लग रहे ह है, कोई ऐसा नहीं है कि 90 पलस में आगे हैं तो रोक के खेलने, जो टीम की स्ट्राड़ी की स्ट्राड़ी है, उसकी वज़ा यह है कि कप्तान खुद वैसा कर रहे है, इस वास्ते यह टीम थोड़ी डिफरेंट टीम बन रही है, और बन चुकी एक्शल में, विराट कोली का वह तो मतलब बढ़ ढ्ल्डो की कमी होती थी घ्राउंड के अंदर वो तो नाच रहा है, कूद रहा है, मतलब उसकी दो अनरजी बहुत, वह तो चलता पिर तो घर स्टेशन है ना, मैं उसके बारे में हमेशा कहता हूं, देख करण ड़ा लो, यहां से चार्ज कर लो जो चा करो उसमें उसकी कैपिनसी देखें लीडिन फॉम दा फ्रेंट और कूल काम कमपोजर के साथ वर्ल्टी 20 देखें ठीक हो गया आप इंग्लेंड के गेंस्ट सीरीज देखें आप देखें आप साओत अफरीका के गेंस सीरीज इस वरह से यह थोड़ी सी मुझे ना जरा में थो दूसरे टेस्ट मैच में अपनी टीम को ऐसा खड़ा किया ऐसा खड़ा किया कि आपने बैंस की आँख जिन लोगों ने आपको एक टेस्ट मैच मारा कुछ ही दिन पहले उसी टीम को आपने डेड़ दिन के अंदर उनी के होम ग्राउंड में लितार दिया और मतलब फ्लैट ल अपने दो इनिंग में बैटिंग करनी थी डिपेंड़् अपउन यूर फिर्स्ट इनिंग वजार इसी बात है आप ने वहां पर भी आपकी गेम अवेर्नेस नजर आई आपकी गेम प्लैनिंग नजर आई आपकी बैनेस की आँख गेम प्लैनिंग की 100% एक्सूशन नजर मनलब आपने जो गेम से रिलेटेड प्लाइन किया वा था आपने ग्राउंड के अंदर वो प्लाइन एक्जीक्यूट करवाया पहले अपने बॉलर से फिर उसके बाद अपने बैटर से यह चीज जो है ना रोई श्यनमा की और प्लस डिस्पाइड दा फैट कि वो इस टेस्स कर रहा होगा खेलने का कुई बात नहीं वो जिसे कहते हैं रोई शर्मा जो है ना यहां विराट कोली वो घर के छोटे बच्चों की तरह है भया वो हो गया उंका वो सर्टिफाइड हो गी है कि अब जो भी मर्जी करें आप इनको नहीं कुछ कह सकते भाई वो लाडले हो ग करते हैं आपको पता है 60% प्लस है उसकी तिनों फॉर्मेट में विन परसंटेज 60% 64 के 65 मेरा खाल है शायद टेस्ट क्रिकेट में है 70 और कुछ सम्थिंग के अंदर थी और इतनी कुई मेरा खाल है कुछ 60-70 कुछ सम्थिंग है 80% कुछ इस तरह कर कूर के उसकी उडिया इस प्लस हर्मा की तीनों फॉर्मेट के अंदर जो कैप्टन सी में विन परसंटेज है डैट इस वे अबव सिक्स्टी परसंटेज एक तरफ जीता इंडिया है आज तकलीफ पता नहीं क्यों हम सब को हो रही है पाकिसानियों को हो रही तकलीफ ही वजा लेके हम उस टीम से हारे जिस टीम नहीं के इसना कादिल ही नहीं है हम पंगला देश से हमारी जो हमें गढ़ में गुसके हमारी जो सो कहते है न हमारी इज़त का मलीदा गुना के चलेगे उनका बेडा गनक वा इंडिया के अंदर और फिर अफसोस इसलिए हो रहा है कि मतलब के ये टीम एसे हारनी चाहिए थी हमने भी इनको ऐसे हराना चाहिए था उपर से इस्टी यह बताती है आज तक नहीं से हारे नहीं से और फिर उसके बाद हम हारे के 2-0 सब्सक्राइब बहुत अच्छी होगी इंडिया को फिर इंडिया मैंने इंडिया को हराने का तो नहीं सोचा लेंगे मैंने स किया पाकिसान के साथ सही में जले में नमक मतलब कि पहले भी तकलीफ में ते शान मसूत को तो एक हफ्ते से होशी नहीं आ रही थी ना कि बंगलादेश से हार गे अब उसकी महीने तक होश उर जाने चाहिए कि इंडिया ने बंगलादेश को 2-0 से और हम 2-0 से हारे इस टेस मैंच को देखो ना दोजार चोबिस के अंदर इंडिया वर्सिस इंग्लेंड हुआ दोजार चोबिस में पाकिसान वर्सिस एंग्लादेश के लेकिन अभी तक दोजार चोबिस अगर मुझसे पूछोगा तो यह सबसे वर अव दी बैस्ट मैच रहा क्यों कि इसकी वजा य कि इस मैच का रिजेर्ट आए नि सकता जिस मैच का रिजर्ट आहीं नी सकता किसी को उमीद नी थी उस मैच का एंडिया ने रिजर्ट निकाल जा इया सिरफ और सिर्फ फूर सिर्व तेरिन एक टाइम पर भारत अपनी बल्ले बाजी के लिए जाना जाता था लेकिन अब जितनी मजबूत भारत की बल्ले बाजी है उतनी मजबूत भारत की गेंद बाजी भी है क्योंकि ये हमने सावित किया है दो दिन के अंदर बांगला देश को दो बार आउट करके ये साबित हो जाता है कि भारत के पास अब उतनी मजबूत गैंदवाजी है जितनी मजबूत उसकी बल्लेवाजी है और ये वही बांगलादेश था जिसकी विकेट पाकिस्तानी गैंदवाज निकाली नहीं पा रहे थे और चलो बांगलादेश तो ठीक है अभी पाकिस्तान क चार अट्टूबर से इंग्लेंड के साथ सीधे स्टार्ट होदा है तो उसमें पता चल जाएगा कि भाई पाकिस्तान में कितना दमया वह आप इंग्लेंड के सामने दिखा देना तो आज के लिए बस इतना ही और आप क्या कहना चाहोगे प्लीज मुझे कोमेंट बुक्स में कोमेंट करके बताएं अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो सब्सक्राइब कर लें मैं आपसे मिलता हम जल्दी एक और नीव एक्शन वीडियो में जब तक के लिए गुर्बाइए जैहें